नमस्कार, मैं हूँ जूही वर्मा और आप देख रहे हैं News Livemp. madhya pradesh के मुख्यमंत्री Shivraj सिंह चौहान अपने मंत्रियों के साथ चाय पर चर्चा कर रहे हैं। हर दिन एक अलग मंत्री के साथ चाय पीते हैं, सुबह की चाय पीते हैं और चाय की गर्मा गर्म चुस्कियों के साथ चर्चा होती है उन मंत्रियों से जुड़े विभागों की कि वो विभागों में क्या काम कर रहे हैं, कौन सी योजनाएँ हैं जिन पर आगे काम चल रहा है, कौन सी योजनाएँ ऐसी हैं जो प्रदेश के विकास को आगे ले जाएंगी। इस तरह की तमाम चर्चाएं होती हैं। कोशिश मुख्यमंत्री की ये है कि इस तरह चर्चा करके वो मंत्रियों से संपर्क में भी रहें, उनके विभागों की जानकारी भी लेते रहें और प्रदेश में विकास का आगे जो रोड मैप है उस पर भी चलते रहें। अब इसी तर्ज पर पूर्व मुख्यमंत्री Kamalnath भी मंत्रियों से चर्चा शुरू करने वाले हैं। ये चर्चा भी चाय पर होगी। फर्क सिर्फ इतना है कि ये मंत्री वो मंत्री नहीं होंगे जो फिलहाल Shivraj कैबिनेट में वाकई प्रदेश के मंत्री हैं, बल्कि ये वो मंत्री होंगे जो उस वक्त madhya pradesh सरकार का हिस्सा थे जब Kamalnath बतौर मुख्यमंत्री यहाँ पर काबिज थे। यानी ये वो मंत्री होंगे जो Kamalnath कैबिनेट के मंत्री थे और अब पूर्व मुख्य पूर्व मंत्री का तमगा लेकर प्रदेश में अपने अपने हिस्सों में काम कर रहे हैं। इस पूरी चर्चा का सबब ये होगा कि नगरीय निकाय चुनाव बहुत जल्द आने वाले हैं और इस चुनाव में कांग्रेस ज़्यादा से ज़्यादा नगरीय निकायों पर अपना झंडा फहराना चाहती है और इसी कवायद का ये हिस्सा है कि Kamalnath मंत्रियों से, पूर्व मंत्रियों से चर्चा करेंगे कि किस तरह नगरीय निकाय चुनाव में वो काम बेहतर कर सकते हैं और किस तरह कांग्रेस अपनी जीत के झंडे अलग-अलग नगरीय निकायों में गाड़ सकती है। अब देखना यह है कि चाय पर चर्चा कांग्रेस में भी शुरू हो चुकी है और बीजेपी पर भी शुरू हो चुकी है और चाय के प्याले में जब तूफान आता है तो वाकई बवंडर लेकर आता है। तो क्या इस बार नगरीय निकाय चुनाव में कोई परिणामों का ऐसा बवंडर दिखाई देगा जो सत-, सूबे की सत्ता को हिलाकर रख देगा? नमस्कार।